तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैं ITI Horticulture Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेस के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं ITI Horticulture Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो, तो यह कोर्स एक स्किल बेस्ड ट्रेनिंग कोर्स है। इस कोर्स का जो ड्यूरेशन है वो सिक्स मंथ से लेकर दो वर्ष के बीच हो सकता है। तो ITI Horticulture Course में स्टूडेंट्स को Horticulture के मूल तत्वों को सिखाया जाता है। तो अगर आपसे मैं Horticulture के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो, तो Horticulture एक ऐसा खेती विधि को रेफर करता है जहां पर प्लांट्स के पालन पोषण और उनकी देखभाल पर फोकस किया जाता है। इसमें फूल, फल, सब्जियां, पौधे, वनस्पति और बगीचे के पेड़ पौधों की खेती की जाती है। तो Horticulture का जो मुख्य उद्देश्य है वो पेड़ पौधों की स्वस्थता तथा रोगों से बचाव करना होता है। तो अगर आपसे मैं बात करूं ITI Horticulture Course में, तो इस कोर्स में भी ये दोस्तों आपको इस प्रकार का जो चीज़ें होती हैं वो आपको स्टडी करवाई जाती हैं। तो इस कोर्स में आपको जो थ्योरी के साथ साथ जो प्रैक्टिकल की जो नॉलेज होती है वो भी दोस्तों आपको दी जाती है। इसके अलावा आपको ITI Horticulture Course में आपको उपयुक्त उपकरणों और यंत्रों के इस्तेमाल की ट्रेनिंग भी दी जाती है। तो अगर आप इस प्रकार की फील्ड में अगर आप इंटरेस्ट रखते हो तब तो आपको जय कोर्स आपको जरूर करना चाहिए। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में आपको एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो 10th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको जो 10th की जो क्लास है उसे आपको 50% मार्क्स से ज़्यादा आपको पास करनी पड़ेगी, तो तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। और अगर आप चाहो तो आप इस कोर्स को 12th की क्लास को पास करने के बाद भी दोस्तों आप कर सकते हो। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप Horticulture टेक्नीशियन बन सकते हो, आप नर्सरी सुपरवाइजर बन सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो फ्लोरिस्ट की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। तो जैसा सब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सिलेबस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार का जो सिलेबस होता है उसे आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप introduction to Horticulture, plant propagation techniques, soil science and soil management etcetera जो टॉपिक्स और जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप इस कोर्स के माध्यम से दोस्तों आप स्टडी करते हो।
और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैंने ITI Horticulture Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर जरूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।